नमस्कार, राजहंस एकेडमी में आपका स्वागत है। तीन जनवरी 1831 का भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान है। इस दिन भारतीय शिक्षा को एक नया स्वरूप देने वाले महान व्यक्तित्व का इस पावन धरा पर अवतरण हुआ। क्या आप जानते हैं उस सितारे का नाम? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की प्रख्यात समाज सेविका, शिक्षाविद एवं कवयित्री सावित्रीबाई ज्योतिराव फुले की। उन्होंने अपने पति ज्योतिराव फुले के साथ मिलकर स्त्री अधिकारों एवं शिक्षा के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किए। आधुनिक मराठी काव्य की अग्रदूत मानी जाने वाली सावित्रीबाई फुले ने समकालीन समाज की इच्छा के विपरीत जाकर न केवल महिलाओं और बालिकाओं को शिक्षा ग्रहण करने को प्रेरित किया, वरन भारत की प्रथम शिक्षिका बनने का गौरव भी प्राप्त किया। इन्होंने ही भारत में महिलाओं के लिए प्रथम विद्यालय की स्थापना की। सावित्रीबाई फुले भारत के पहले किसान स्कूल की संस्थापक थी। उन्होंने बालिकाओं के लिए 18 विद्यालय खोले। उनके जीवन का उद्देश्य ही मानो विधवा विवाह करवाना, छुआछूत मिटाना, महिलाओं की मुक्ति और दलित महिलाओं को शिक्षित बनाना था। 1840 में उनका विवाह ज्योतिराव फुले से हुआ, जो आगे चलकर ज्योतिबा फुले के नाम से विख्यात हुए। वही सावित्रीबाई फुले के गुरु व सहयोगी थे। अब उत्तर तालिका की सहायता से अपने श्रवण कौशल का मूल्यांकन कीजिए।